कैसे हो सारे भाई? जुड़िए एक बार सभी, सभी जुड़ करके बताइएगा कि आपके पास मेरी मधुर वाणी आ रही है, मेरी मधुर वाणी आप तक ठीक से पहुंच रही है या नहीं, बताइए जल्दी से, फिर इस सेशन की शुरुआत करते हैं। आ रही है ना सही से? तो सभी को वेरी गुड इवनिंग। मैं Pardeep Pahal Haryana Adda247 YouTube channel पर आज आपके सामने आज का स्टडी जीके का अगले सेशन लेके आया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं कि भारत में कौन-कौन कैसे कैसे प्रथम स्थान पर रहा है। मेरे एक क्वेश्चन का जवाब दे दो जी, आपके दो क्वेश्चन का जवाब दूंगा, बताइए जल्दी से जुड़िए और सेशन को सारे एक बार बायोमेट्रिक अटेंडेंस जरूर लगा दो, लाइक कर दो एक बार सभी सेशन को, फिर उसके बाद इस कंटिन्यू करेंगे इस सेशन को भाई। और जो भी बच्चा आगे ग्रुप डी की भी तैयारी कर रहा है ना हरियाणा में, वो भी इस क्लास के साथ जुड़ सकता है, ठीक है ना, बिल्कुल मजा आएगा सबको और जो है ज़बरदस्त क्लास रहने वाली है। तो सभी जुड़िए और जुड़ करके बताइएगा कि आप आ चुके हो मेरे पास सेशन में, आप जुड़ चुके हैं, ये मुझे एक बार बता दीजिएगा, ठीक है, ये मुझे एक बार बता सकते हैं, ठीक है, जल्दी बताइए। तो आ गए हैं सारे, चलो सेशन को लाइक कर दिया, बायोमेट्रिक अटेंडेंस तो लगा ही नहीं, बायोमेट्रिक अटेंडेंस लगाना बिल्कुल ज़रूरी है। ये क्लास सुबह सुबह करंट अफेयर की होती है, इसमें मैं हरियाणा करंट अफेयर को भी जोड़ने वाला हूँ, कल आएगी देख लेना, बेशक आप एक सिंगल टॉपिक को जोड़ने वाले हैं, वो भी आएगी। अंकुश, पेड बैच के बच्चे हैं तो आप रहने दो, ठीक है, यहाँ प्रैक्टिस कर सकते हो, बस फटाफट यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पर थ्योरी पढ़ रहे हो, वहाँ पर आप लगभग थ्योरी पढ़ रहे हैं, इसलिए यदि आपको क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है तो आप यहाँ पढ़ सकते हो बेटा अंकुश, नहीं तो आपको आ, आपको लगता है कि मैं उससे काम चल जाएगा मैं तरह, तो आप वहाँ वहाँ रह सकते हो। और ये रात को नौ बजे हरियाणा जीके होती है। और यदि आप तैयारी कर रहे हैं किसके लिए, आप बात कर रहे हैं इंद्रप्रस्थ बैच लेना चाहते हैं delhi police constable के लिए, तो आप अभी आठ सौ अस्सी रुपये में Y seven three seven code लगा करके इसको आप परचेज कर सकते हो adda247 की ऐप पर। और यदि आप चाहते हैं कि ग्रुप डी आ, का हरियाणा ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो अर्जुन बैच और इंद्रप्रस्थ बैच है, किसके लिए, यदि आप delhi police की तैयारी कर रहे हैं तो, ठीक है। चलो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से।
पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, बताइएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष, जब इसके बारे में आपसे बात करेंगे तो ये बताइए मुझे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब होती है? अठारह सौ पिचासी में इसकी स्थापना होती है। उस समय पर लॉर्ड जो है, उस समय की जब बात करेंगे तो उस समय पर लॉर्ड डफरिन, लॉर्ड डफरिन की भाई साहब जो हैं उस टाइम पर वायसराय होते थे। इस समय पर वायसराय की जब हम बात करेंगे तो कौन थे? लॉर्ड डफरिन थे। ये लॉर्ड डफरिन रहे थे कब से कब तक? अठारह सौ चौरासी से लेकर के अठारह सौ अट्ठासी तक। अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अट्ठासी आपको लॉर्ड डफरिन उस समय पर भारत के वायसराय के पद पर जो है काम कर रहे थे। और ये हम बात करेंगे तो आपने व्योमेश चंद्र बनर्जी का नाम आपके द्वारा लिया गया होगा कि व्योमेश चंद्र बनर्जी जो है इसके सबसे पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष रहे हैं। ठीक है, उसमें आप ये बताइएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो पहला अधिवेशन हुआ था, उस अधिवेशन को की बात करें तो वो कहाँ पर किया गया था? तो उसका आयोजन बॉम्बे में हुआ था, जिसमें कितने अनुयायियों ने भाग लिया था, तो कितने लोगों ने, लगभग बहत्तर के आसपास के लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, ये भी आप जानते होंगे। अठारह सौ पचासी की जब हम बात करेंगे तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में एक नाम आता है मौलाना अबुल कलाम आजाद। ये ऑप्शन में आप देखें तो आप देखेंगे सबसे युवा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष, भारतीय युवा अध्यक्ष की हम बात करेंगे तो सबसे युवा अध्यक्ष आज़ादी से पहले, आज़ादी से पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष की बात करें तो वो भी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का नाम लेने वाले हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। आप ये बताइए जल्दी से, कभी सरदार वल्लभ भाई पटेल भी इसके उन्होंने अध्यक्षता करी है? कभी सरदार पटेल ने भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता करी है? यदि करी है तो कब करी है? यदि उन्होंने करी है तो कब उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करी? ये मुझे एक बार कमेंट करके बता देंगे तो हो ऐसी नॉलेज बढ़ेगी मेरी। बस मैंने थोड़ा सा, क्योंकि नॉलेज कम है ना, तो एक बार आपके आप बता देंगे तो मेरी नॉलेज बढ़ जाएगी और आज मैं फूला नहीं समाऊंगा यदि ऐसा कर दे तो। सरदार वल्लभ भाई पटेल जिनको सरदार की उपाधि दी गई थी बारदोली के महिलाओं के द्वारा, ठीक है, तो वही सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है जिनको आगे जाकर के जब हम बात करेंगे तो राम रमी ले लूँ भाई प्रिंस, वो एक आधी बराव है और ना शुरू में नहीं नजर गई होगी, नाराजगी के साथ नहीं बेटा, नहीं नहीं, कभी मैं कह रहा हूँ कि टीचर कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता आप किसी के बच्चे के लिए, स्टूडेंट के लिए कभी भी टीचर नेगेटिव होता नहीं है। और जो होता है ना कि नहीं ये गलत है और ये नेगेटिव किसी के बारे में गलत सोचता है तो वो टीचर नहीं है। तो मैं तो भाई नाराज़गी किसी से नहीं होती, ठीक है, बस सब मस्त है। आ, कई बार क्या होता है ऑनलाइन मोड में सारी चीज़ें कई बार ये होती हैं कि कुछ भी आप लिख देते हैं तो ये होता है थोड़ी देर के लिए थोड़ा यूँ आता है कि नहीं तो बस मैं ये कहता हूँ चलो ठीक है जैसा भी है, ठीक है, इस ये इसके शब्द हैं, इसके सोच है, इसका विचार है और मैं आगे बढ़ जाता हूँ, मेरी सोच ये होती है। बिल्कुल जी, इसको लौह पुरुष के नाम से जानते हैं, आप जानते होंगे। चलो तो इसका आंसर आपने क्या दिया? व्योमेश चंद्र बनर्जी। अगला है, भारत में छेड़छाड़ी प्रेस का वो करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? मतलब यहाँ प्रेस की बात हम करेंगे तो प्रेस की शुरुआत करने वाला ये कह रहा है, हमारे यहाँ ये कुछ हिंदी में कुछ और लिखा गया है, हमारे यहाँ ये बताइएगा प्रेस की जो शुरुआत करने का श्रेय बताइएगा, who is the first person to introduce printing in press in India, कहने का भावार्थ ये है। तो मैम खाइए क्या आ गया भाई, तो उसकी बात करेंगे तो प्रथम व्यक्ति कौन है जिन्होंने इंट्रोड्यूस किया प्रिंटिंग को? जेम्स ऑगस्टस हिकी को, सत्येंद्रनाथ टैगोर, दादा भाई नौरोजी और लॉर्ड मेयो। चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, जल्दी जल्दी कमेंट के आंसर दीजिएगा। बिल्कुल जी, तो इसकी जब बात करेंगे तो इसका आंसर आपके द्वारा क्या दिया गया है, आपने डेफिनेटली इसका नाम सुना होगा, James Augustus Hicky. James Augustus Hicky की जब बात करेंगे तो ये पहले, और ये ऐसे व्यक्ति हैं भाई साहब ने सबसे पहला इंग्लिश का समाचार पत्र प्रकाशित किया था, ये वही हैं, ये वही हैं जेम्स ऑगस्टस हिक्की जिसने पहला भारत का पहला कलकत्ता से अंग्रेजी का समाचार पत्र प्रकाशित किया था, ये वही व्यक्ति हैं जेम्स ऑगस्टस हिक्की। ठीक है, बिल्कुल, बेशक चला बेशक दो ही साल हो, अरे चला बेशक सत्रह सौ बयासी तक, लेकिन कलकत्ता से पहला अंग्रेजी का समाचार पत्र इन्होंने, और यही प्रेस के जन्मदाता माने जाते हैं। सत्येंद्रनाथ टैगोर का नाम आता है आपको, बिल्कुल जी, आप आईएएस की परीक्षा के मामले में जब बात करें तो इसका नाम लिया जाता है, ठीक है, सबसे पहले। दूसरे में बात करेंगे तो दादा भाई नौरोजी, जिसको grand old man of India के नाम से जानते हैं, जिसने सबसे पहले भारत में किसकी खोज करी थी, जिसने सबसे पहले राष्ट्रीय आय की गणना करी थी, उसको आप किस नाम से जानते हैं? उसको आप दादा भाई नौरोजी के नाम से जानते हैं। किस नाम से? दादा भाई नौरोजी के नाम से उसको जाना जाता है, ठीक है। और लॉर्ड मेयो, लॉर्ड मेयो वो प्लेयर हैं, अरे भाई साहब, जिसने अठारह सौ अट्ठासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करी, और वो पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे जिसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की किसी अधिवेशन की अध्यक्षता करी हो, और उसका नाम किस नाम से जानते हो? उसको आप लॉर्ड मेयो के नाम से जानते हैं, और ये पहले अध्यक्ष जिसको आप बोलने वाले होंगे, ठीक है। तो लॉर्ड मेयो का नाम इसमें लिया जाता है, याद रख लेंगे। जैसे grand old man of India Dadabhai Naoroji, grand old man of Punjab Lala Muralidhar. अरे हमारे यहाँ जो grand old man of Haryana की बात करें तो किस, किसका नाम आता है? पंडित श्री राम शर्मा का नाम लेते हैं। लेकिन कोई पूछे कि हरियाणा का गांधी किसको बोलते हैं, तो हरियाणा गांधी की बात करें तो मूलचंद जैन को बोलते हैं क्या? अरे कोई आपसे पूछ ले कि बताइए सीमांत गांधी किसको बोलते हैं, तो बोलेंगे, उसका आंसर देंगे मौलाना जो है क्या बोलेंगे, खान अब्दुल गफ्फार खां। क्या बोलेंगे? खान अब्दुल गफ्फार खां को सीमांत गांधी के नाम से जानते हैं। लेकिन गांधी जी के गुरु कौन थे राजनीतिक? गांधी जी के राजनीतिक गुरु की बात करेंगे तो उसमें किसका नाम लिया जाता है? तो गांधी जी के राजनीतिक गुरु में तो उसका नाम आपके द्वारा क्या दिया जाना चाहिए, तो वो आप एक ही आंसर आप देंगे, गांधी जी के राजनीतिक गुरु के रूप में गोपाल कृष्ण गोखले का नाम देने वाले हो। अरे यही गोपाल कृष्ण गोखले, ऐसा भी कहा जाता है कि मोहम्मद अली मोहम्मद अली जिन्ना और दादा जो है अपने महात्मा गांधी दोनों के ही राजनीतिक गुरु के रूप में इनका नाम आप लेते हैं, ठीक है। इन सभी चीजों को आप याद रखिएगा। बिल्कुल जी, अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? भारत का पहला गवर्नर जनरल की जब बात करेंगे तो उसमें किसका नाम लिया जाता है? लॉर्ड विलियम बेंटिक का नाम लेते हैं, या फिर लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड माउंटबेटन या लॉर्ड कर्जन। तो उसकी जब बात करेंगे तो उसका आंसर आपके द्वारा क्या दिया जाएगा, वो एक बार जल्दी जल्दी कमेंट के आंसर दीजिएगा, बताइए भाई।
क्या देंगे कि भारत के पहले गवर्नर जनरल। अरे जब मैं गवर्नर जनरल की भारत की बात कर रहा हूं, गवर्नर जनरल बना था तो गवर्नर जनरल कौन बना? लॉर्ड विलियम बेंटिंक बने थे। भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन बने? लॉर्ड विलियम बेंटिंक। कब की बात है ये? ये बात है 1833 की बात है। ये उस समय पर कोई पूछ ले अब बंगाल के आखिरी गवर्नर जनरल कौन थे, तो इसका आंसर भी क्या देने वाले होंगे, तो उसका आंसर भी लॉर्ड विलियम बेंटिंक देंगे। ये लॉर्ड कैनिंग कौन है? लॉर्ड कैनिंग है भारत का पहला वायसराय। कौन है ये? भारत के पहले वायसराय हैं। कब की बात है ये? अठारह सौ अट्ठावन में। अठारह सौ अट्ठावन में ये इन्होंने, हम बात करें तो इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1858 को प्रस्तुत किया था इलाहाबाद में जो है प्रयागराज में, तो ये वो लॉर्ड कैनिंग थे। अरे हमारी जो आज़ादी के समय, जब हम हमारे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की जब बात करेंगे तो उस क्रांति के समय भारत की गवर्नर की भूमिका कौन निभा रहे थे? लॉर्ड कैनिंग। अरे इन्हीं के समय में बंबई, कलकत्ता, मद्रास में तीन यूनिवर्सिटीज बनती हैं, विश्वविद्यालय बनते हैं अंग्रेजों के समय में, तो उसका नाम भी लॉर्ड कैनिंग देने वाले। अठारह सौ सत्तावन में कौन थे? हमारे गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग थे। लॉर्ड कैनिंग के समय में ही पहली बार अठारह सौ साठ में बजट प्रस्तुत किया गया। इन्हीं के समय में पहली बार इंडियन काउंसिल एक्ट आया, जिसके तहत बंबई, कलकत्ता, मद्रास में तीन हाईकोर्ट बनने की स्थापना होती है। बंबई, कलकत्ता और मद्रास में तीन हाईकोर्ट बनते हैं। आज हमारे देश में हाईकोर्ट की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में पच्चीस हाईकोर्ट हैं। इंडिया का सबसे बड़ा हाईकोर्ट कौन सा है? तो बोलेंगे प्रयागराज बोलते हैं। क्या एक राज्य के एक हाईकोर्ट के अंडर में दो तीन चार पांच राज्य हो सकते हैं? बिल्कुल भी, कितने भी राज्य हो सकते हैं एक हाईकोर्ट के अंडर में। जैसे आप बोलेंगे हरियाणा पंजाब हाईकोर्ट चंडीगढ़, बिल्कुल जी, तो हरियाणा पंजाब का हाईकोर्ट कहाँ है? चंडीगढ़ में, और चंडीगढ़ का भी वही पड़ता है। उसी तरीके से दिल्ली एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश, इसका अपना खुद का है ही, है ना। केंद्र शासित प्रदेशों में बात करेंगे तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख का जो है आपको जम्मू कश्मीर में दिखाई देगा। हाल ही में उसके नई बिल्डिंग का उद्घाटन किया गया। हमारे वर्तमान में जो है तत्कालीन क्या सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ के द्वारा, डी वाई चंद्रचूड़ अपने भारत के सुप्रीम कोर्ट की बात करेंगे तो उसके पचासवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं। इनके पिताजी एस वाई चंद्रचूड़ भी जो है क्या रहे हैं, हमारे भारतीय सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे हैं। कोई भी सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश जो है रिटायर होने के लिए कम से कम मतलब वो अपने पद पर कितने समय तक रह सकता है, तो बोलेंगे पैंसठ या साल या छह वर्ष जो भी पहले हो, ये आप याद रखना। लॉर्ड माउंटबेटन, लॉर्ड माउंटबेटन की बात करूंगा तो इसने क्या किया है, भाई साहब ने कुछ किया है? बिल्कुल जी। अरे एक नाम सुना होगा, अभी हाल ही में पेपर में भी आया था। आप बताइएगा भारत और पाकिस्तान के बीच में जो एक योजना आई थी किसके आधार पर भारत और पाकिस्तान अलग हुए, तो बोलेंगे माउंटबेटन योजना के तहत। ये वही लॉर्ड माउंटबेटन थे जो आजादी के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्वतंत्र भारत के पहले और आखिरी ब्रिटिश वायसराय थे, उनका नाम देने वाले हो लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है, याद रखना इस बात को। लॉर्ड कर्जन की बात करूंगा तो लॉर्ड कर्जन वो हैं जिन्होंने इनके समय में पुलिस आयोग आया, विश्वविद्यालय आयोग आया, जिनके समय में बंगाल का विभाजन हुआ, बड़े लंबे समय तक इन्होंने जो है भारत के वायसराय के रूप में इन्होंने काम किया है। तो आंसर आपके द्वारा दिया गया है लॉर्ड विलियम बेंटिंक, ठीक, बिल्कुल जी। प्रथम समाचार पत्र शुरू करने वाले व्यक्ति भारत के, मैंने पूछा आपसे, मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि हरियाणा में, भारत में सबसे पहला अंग्रेजी का समाचार पत्र किसने प्रस्तुत किया? जेम्स ऑगस्टस हिक्की ने, ठीक है। किसने प्रस्तुत किया?
जेम्स ऑगस्टस हिक्की ने 1780 में किया था कलकत्ता में, अंग्रेजी का। लेकिन आपसे कोई पूछ रहा है कि पहला हिंदी का समाचार पत्र किसने पेश किया, तो उसका नाम क्या देंगे आप? जुगल किशोर ने। किसने दिया? जुगल किशोर ने। लेकिन वो बात कब की है? लेकिन वो बात है 1826 की बात है। और ये जेम्स अगस्त हिक्की ने कब किया था? ये किया था 1780 में। इसका मतलब इसका आंसर क्या देने वाले हैं कि भारत का प्रथम समाचार पत्र शुरू करने का श्रेय किसको दिया जाता है, तो उसका आंसर आप क्या देने वाले हो? समाचार पत्र शुरू करने का श्रेय जेम्स अगस्त हिक्की का नाम ही इसके द्वारा लिया जाता है। किसके द्वारा? जेम्स अगस्त हिक्की ने ही इसका प्रकाशन की शुरुआत अभी जो है की है। याद रख लेंगे इन बातों को। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट आता है भारत का अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय। भारत का अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय। हाँ, भारत के इससे पहले दिल्ली से पहले राजधानी कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था, बिल्कुल। तो क्या बोलेंगे? अंतिम गवर्नर जनरल और पहले वायसराय। देखो पहले वायसराय का पता है आपको, पहला वायसराय कौन था? लॉर्ड कैनिंग। और मैंने आपको बताया कि जिस समय पर ये इंडियन गवर्नमेंट एक्ट आया था उस समय पर भारत के गवर्नर जनरल कौन होते थे? लॉर्ड कैनिंग होते थे सत्तावन में। इसका मतलब आखिरी तो गवर्नर जनरल थे ये, और पहले वायसराय। तो कौन कौन देंगे? इसका नाम लॉर्ड कैनिंग देने वाले हो। अगला क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट है ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाला प्रथम भारतीय। ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाले प्रथम भारतीय आंसर आप देंगे तो क्या देंगे? जे अगस्त हिक्की, महात्मा गांधी, दादा भाई नौरोजी और मौलाना अबुल कलाम आजाद। और मौलाना अबुल कलाम आजाद। बताइए जल्दी से कमेंट करके बताइएगा क्या आंसर आप देने वाले हो। बहुत बढ़िया, जल्दी जल्दी आंसर दिया करो भाई, मतलब नहीं नहीं कहा यार। एक बार सारे सेशन को लाइक भी कर दो, जल्दी से सेशन को एक बार लाइक भी कर दो। पहली बार आए हो, पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबा लो। बिल्कुल जी, क्लास रुक रही है जी बीच बीच में ना भाई, साथ ना होना चाहिए। अरे यहाँ तो ठीक चल रही है, सारी चीजें बढ़िया चल रही हैं, है ना, चल रही है ना बड़ी बढ़िया। बताओ एक बार सही चल रही क्लास है, वो भी पढ़ाई भी बढ़िया चल रही होगी वैसे भी बता दो एक बार किसी क्लास चल रही है, मजा आ रहा है। चलो तो संसद बनने वाले पहले व्यक्ति की जब बात करें, दादा भाई नौरोजी का नाम लेने वाले हो तो क्या देंगे? दादा भाई नौरोजी पहली बार ब्रिटिश संसद के सदस्य बनने की बात आती है तो इनका नाम लिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट है अंतिम वायसराय का नाम बताइए। Governor general Lord Canning, Mayo, Mountbatten, Curzon. हमारे यहाँ अंतिम वायसराय की बात करें तो क्या है? लॉर्ड माउंटबेटन आखिरी वायसराय थे, है ना, इसी में इनका नाम यही लिया जाता है। अगला है आ, ओलंपिक में व्यक्तिगत स्पर्धा में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन है? ओलंपिक स्पर्धा में भारत के लिए ओलंपिक स्पर्धा में पहला स्वर्ण पदक किसने जीता? वो जीतने वाले पहले खिलाड़ी की जब बात करेंगे तो उसमें किसका नाम आपके द्वारा लिया जा रहा है, वो एक बार जल्दी जल्दी कमेंट के आंसर दीजिएगा। बिल्कुल क्या बताएंगे? गगन नारंग, महेश भूपति, राज्यवर्धन सिंह राठौर। और हम बात करेंगे तो चौथा ऑप्शन है अभिमानी बिंद्रा, मतलब अभिनव बिंद्रा आएगा, अभिमानी कुछ भी लिख देते हैं।
अभिनव बिंद्रा, ठीक है, बताइए जल्दी से। तो अभिनव बिंद्रा है या फिर कोई और देने वाले हो? पहले ऐसे व्यक्ति खिलाड़ी जिसने ओलंपिक स्पर्धा में हमें गोल्ड मेडल दिलाया, तो उसकी जब बात करें व्यक्तिगत स्पर्धा में गोल्ड मेडल की बात करें तो क्या अभिनव बिंद्रा का नाम आता है कि उन्होंने 2008 में कौन सा मेडल दिलाया हमें, हमें गोल्ड मेडल दिलाया था। और इनकी बात करें तो कौन से स्पर्धा की जब हम बात करें तो उस स्पर्धा का नाम है शूटिंग। तो शूटिंग में इन्होंने कौन सा मेडल दिलाया हमें, भारत की जब हम बात करेंगे तो उसको स्पर्धा में गोल्ड मेडल दिलाने का काम किया, तो उसका सही आंसर जो आपके द्वारा दिया गया है तो वो है अभिनव बिंद्रा का नाम आपके द्वारा लिया जा रहा है, है ना। यही वही जब मैं बात करता हूँ महेश भूपति, गगन नारंग, राजेश नाटू, इन्होंने जीते हैं, लेकिन पहले जो है अभी हाल ही में व्यक्तिगत स्पर्धा में गोल्ड मेडल अभी एक और आया था और वो नीरज चोपड़ा ने जीता था अभी टू थाउजेंड ट्वेंटी, दो हज़ार बीस टोक्यो ओलंपिक की बात करें तो वैसे तो ये 2021 में आयोजन किए गए, तो इन्होंने नीरज चोपड़ा में किसने जीता? जेवलिन थ्रो में। नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल किसमें जीता? जेवलिन थ्रो में। क्या 2000 में भी तो आया था गोल्ड मेडल सिडनी में महिला में, बताइए किसने जीता, नाम बताओ बेटा। अर्जुन, अर्जुन है एक बार बताइए। बिल्कुल जी, सभी क्लास सही चल रही है, क्या है? चलो पूछा है आपने क्या किया है? हाँ राम राम भाई, चलो बताइए क्या है वो। एक कौन बोल रहा है? अर्जुन है। अर्जुन है, बता बेटा एक बार क्या है वो 2000 में गोल्ड मेडल कौन लेके आया था? वो कौन सा वो गोल्ड मेडल लेके आया था 2000 में सिडनी ओलंपिक में? बता जल्दी जल्दी बताइए भाई, देखो मैं इंतजार कर रहा हूँ, बेसब्री से इंतजार कर रहा हूँ अर्जुन, है ना। बता दो, बता दो एक बार। देखो एक नाम आपने सुना होगा, आ, वो एक महिला थी कर्णम मल्लेश्वरी, कर्णम मल्लेश्वरी, उसने तो 2000 में मेडल तो लेके आई थी, लेकिन उसका तो गोल्ड मेडल तो कौन था, वह भारोत्तोलन में थी। वेट लिफ्टिंग की बात करूँ तो वेट लिफ्टिंग में उसका नाम लिया जाता है, ठीक है, लेकिन वेट लिफ्टिंग में कर्णम मल्लेश्वरी का तो नाम आता है, लेकिन वो गोल्ड मेडल नहीं था। अब कौन था वो, वो तो ये अर्जुन बताओगा भाई। अर्जुन है देख भाई, मैं तेरा नाम नहीं दिख रहा कितना भी। हरियाणा के ओलंपिक भी करा दो, करा देना जी, ठीक है जी। और हरियाणा को ओलंपिक में सारी चीज करा दूंगा। किस किस ने ओलंपिक में मेडल जीते हैं, कौन से, ये ना चिंता मत करो, ये भी जिक्र कर देंगे। क्योंकि अरे भाई साहब हरियाणा ओलंपिक में जो कोई मेडल आया है या एशियन गेम्स में आता है, कॉमनवेल्थ में आता है, तो हमारा पोर्शन सबसे बड़ा होता है, सबसे ज्यादा। जैसे हमारे यहाँ मान लो जो है 30 कुश्ती के खिलाड़ी जाते हैं ना, 30 में से जो है 25 कहाँ के होते हैं, हरियाणा के होते हैं। और मेडल कुश्ती में और बॉक्सिंग में हमारे यहाँ अच्छे खासे आते ही हैं। शूटिंग के मामले में थोड़ा सा होता है कि शूटिंग में जैसे संजीव राजपूत हैं हमारे यहाँ, या अपने मनु भाकर है एक हरियाणा की, लेकिन शूटिंग में, चलो शूटिंग में भी मेडल हमारे अच्छे खासे आते हैं, लेकिन उनका संबंध अपने हरियाणा से कम संबंध माना जाता है शूटिंग में, बॉक्सिंग में और जो है किस में, आ, कुश्ती में। ये तीन जो है खेल हैं बड़े फेमस खेल माने जाते हैं हमारे लिए, ठीक है। तो अभी चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट आता है, अगला गेम है। नेक्स्ट है स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन था, इसने समझाने की जरूरत है। अगला चलते हैं। ये क्लास कितने बजे होती है हरियाणा जी के की? 9 बजे आ जाया करो, ठीक से।
प्रथम भारतीय पायलट कौन है? प्रथम भारतीय पायलट कौन थे? विजय मित्तल, मीर सेन, जेआरडी टाटा और इनमें से कोई नहीं। बताइए पहले भारतीय पायलट कौन थे, उसका आंसर आपके द्वारा क्या दिया जाएगा? एक बार जल्दी से कमेंट करके इसका आंसर दीजिएगा। पहले भारतीय पायलट कौन थे, उसका आंसर आपके द्वारा क्या देंगे? तो आप जेआरडी टाटा का नाम देने वाले हो या किसका और आंसर आप देंगे? जेआरडी टाटा की जब बात करेंगे तो इसका आंसर आप देने वाले हैं। तो उन्होंने वो पहले पायलट माने जाते हैं, ठीक है। और ये जो एयर इंडिया, ये आज एयर इंडिया की जब हम बात करेंगे ना, वो एयर इंडिया जो आज अठारह हजार करोड़ रुपए में इन्होंने जो इंडियन गवर्नमेंट से खरीदी है, वो पहले इसकी जेआरडी टाटा के द्वारा शुरू की गई एक कंपनी है। उसको 1951-52 में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था, नेशनलाइजेशन कर दिया गया था। उस समय पर मना तो किया जा रहा था मत करो ऐसा, लेकिन कर दिया गया। लेकिन अब दोबारा से फिर टाटा कंपनी ने इसको वापस खरीद लिया है। एयर इंडिया की जब बात करें तो एयर इंडिया ने को 18,000 करोड़ रुपए में खरीदा गया एट प्रेजेंट। और आजकल वो किसके अधिकार क्षेत्र में आती है? टाटा ग्रुप के अंडर में आती है, जो पहले भी टाटा ग्रुप के अंडर में ही थी। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का प्रथम और अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? प्रथम और अंतिम गवर्नर जनरल, स्वतंत्र भारत का अंतिम, और वो भी भारतीय है। तो मैं मुखाई पहला अंतिम कट्टा किस तरह उसका है, लेकिन मैंने मुखा देखा भारतीय है। भारतीय कौन है? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। अरे उस चक्रवर्ती राजगोपालाचारी कौन है? यो सी राजगोपालाचारी की जब हम बात करेंगे तो यो कौन आता है भाई? इसका आंसर आप क्या देंगे? जो ऐसे व्यक्ति भी हैं ये उन्नीस सौ चौवन में इसको क्या मिला था? भारत रत्न भी दिया गया था चक्रवर्ती राजगोपालाचारी को भी, और अपने सर्वपल्ली राधाकृष्णन को और सी वी रमन को, तीनों को मिला था, आप जानते होंगे, है ना। मोहम्मद अली जिन्ना और भाई डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद ने भी तो मिल चुका उन्नीस सौ बासठ में, इनको भी तो मिल चुका भारत रत्न, मोहम्मद अली जिन्ना को नहीं मिला है, बिल्कुल जी। और रेलवे स्टेशन का नाम महाराष्ट्र में रेलवे स्टेशन का नाम वो आज तो वो आया था कि फिलहाल जो है कोटा में, फिलहाल जम्मू कश्मीर में उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया है। आज मैंने सुबह सुबह पढ़ाया था आपको कि उधम सिंह के नाम पर जो है किसी कैप्टन के नाम पर यह नाम रखा गया, तुषार मेहता, तुषार मेहता में भी ये नाम है उनका, और उनके नाम पर अभी हाल ही में उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया। और ये उधमपुर कहाँ पड़ता है? तो ये जम्मू कश्मीर में पड़ता है। महाराष्ट्र वाले रेलवे स्टेशन का नाम मुझे याद नहीं आ रहा किसका नाम बदला है। नाम तो जैसे महाराष्ट्र ने तो अहमदनगर का नाम क्या बदल दिया, जो है उन्होंने अहिल्याबाई होलकर के नाम पर रख दिया। वर्ली सी पुल का नाम उन्होंने वी डी सावरकर के नाम पर रख दिया, ठीक है। ये नाम तो चेंज हुए हैं यदि आप, या फिर औरंगाबाद का नाम संभाजी नगर हुआ है, ठीक है। औरंगाबाद जहाँ पर अजंता एलोरा एलिफेंट गुफाएं हैं, वहां पर भी वो उसका नाम जो है संभाजी नगर कर दिया गया है। और नाम तो महाराष्ट्र में जो याद आएगा तो मैं आपको बताता हूँ। चलो आगे चलते हैं। भारत आने वाले पहले रूस के प्रधानमंत्री कौन है, जो एग्जाम में ना के बराबर आने को की होती है, आप छोड़िएगा इसको, ठीक है। भारत का पहला राष्ट्रपति, भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? बेरा नहीं इस बात का। पहले राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कोई पूछे कि पहले कृषि मंत्री कौन थे हमारे भारत के पहले उन्नीस सौ सैंतालीस में के बाद उन पहले कृषि मंत्री, तो पहले कृषि मंत्री भी कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। पहले राष्ट्रपति भी कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भाई एक और याद रखिए ये बात है, जब भी कोई व्यक्ति राष्ट्रपति बन जाता है तो वो किसी पद पर नहीं आ सकता। क्या है, जब कोई व्यक्ति राष्ट्रपति बन जाए और उसके बाद वो चुनाव लड़के करे और जो है चुनाव में खड़ा होना चाहे और चुनाव में जीत जाए और वो जीत करके कृषि मंत्री बनना चाहे, प्रधानमंत्री बनना चाहे, तो वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकता। तो वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकता कि भाई वो राष्ट्रपति बनने के बाद चुनाव में खड़ा हो और चुनाव में खड़ा होकर के और वो प्रधानमंत्री बन जाए या कोई मंत्री बनना चाहे या एमएलए एमपी एमपी बनना चाहे, ऐसा वो बिल्कुल भी नहीं कर सकता है। तो क्या है, याद रखना, नहीं बिल्कुल भी नहीं कर सकता है। बिल्कुल जी, क्या है कोई, अरे भाई मैं क्वेश्चन के साथ साथ दो चार बात और बताने लग रहा हुआ काम की कौन ही। हाँ भाई, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की बात करेंगे तो इनको क्या मिला है, इनको भारत रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। ये भारत रत्न इनको दिया जा चुका है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। अपने भारत के सबसे लंबे समय तक राष्ट्रपति रहे हैं, भारत के सबसे लंबे समय तक लगातार राष्ट्रपति रहने का रिकॉर्ड तो किसी के नाम है तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नाम है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति बने थे 1950 में, 1950 में और 62 तक लगातार रहे। सेम उसी तरीके से जवाहरलाल नेहरू उन्नीस सौ सैंतालीस में जो अंतरिम सरकार बनी थी उसके बाद जो है लगातार उन्नीस सौ चौसठ तक लगातार प्रधानमंत्री रहते हैं। सरदार वल्लभ पटेल की बात करें तो इनको क्या बनाया गया था, ये गृह मंत्री रहे थे और उप प्रधानमंत्री भी बने। सरदार वल्लभ पटेल की जब हम बात करेंगे तो महात्मा गांधी कहीं नहीं थे भाई। महात्मा गांधी संविधान सभा के सदस्य थे या नहीं? यस सर या नो सर करके बताओ एक बार जल्दी से। आप सत्तर पचहत्तर बच्चे देख रहे हो, सारे बच्चे एक बार कमेंट करके बताइए, महात्मा गांधी जी संविधान सभा के सदस्य थे, यदि थे तो वो कौन से पद पर उनको दिया गया था, नहीं थे तो नो सर लिख दो, ठीक है। यदि यस सर लिख लिख रहे हो तो कमेंट करके बताना कि वो हमारे महात्मा गांधी जी संविधान सभा में उनको कोई ना कोई पद तो दिया गया होगा, कौन सा पद दिया गया था उनको, बस एक बार जल्दी से बताइएगा। वो तो भाई साहब का निधन हो गया, ठीक है, उनको किसी ने उसकी हत्या कर दी नथुराम गोडसे जैसे प्राणी ने, ठीक है। तो इसका आंसर, और एक बार यदि आपको बढ़िया लग रहा है तो सेशन एक बार सभी सेशन को लाइक भी कर दीजिए, ठीक है, बिल्कुल जी। तो महात्मा गांधी जी का इंतजार हो रहा है इस क्वेश्चन का, और मैं बेसब्री से इंतजार कर रहा हूं कि इसका आंसर आप क्या देने वाले होंगे। नहीं प्रतीक रहन देखिए मैंने तेरे बात भाई हैं, पढ़ ले ओ प्रतीक पढ़ ले बेटा, बताइए। चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट आता है, अगला आता है क्या, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। भारत आने वाले पहले ब्रिटिश प्रधानमंत्री, ऐसे क्वेश्चन का कोई मेल नहीं खाता। भारत का पहला मुस्लिम राष्ट्रपति कौन था? भारत का पहला मुस्लिम राष्ट्रपति, भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे?
M S Hidayatullah, Fakhruddin Ali Ahmed, doctor Zakir Hussain और ए पी अब्दुल कलाम। मतलब ये हम बात करेंगे तो ये सारे आ, मुस्लिम राष्ट्रपति रहे हैं, ये सारे मुस्लिम राष्ट्रपति रहे हैं। आंसर आपने दिया होगा, बिल्कुल ठीक आप दे रहे होंगे, लेकिन पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? अरे वो ये वही थे जिनके नाम पर चंडीगढ़ में रोज गार्डन का जो एक तरीके से निर्माण हुआ था। बताइए, चंडीगढ़ में रोज गार्डन की स्थापना की गई थी, वो जो वो इन्हीं पूर्व राष्ट्रपति के नाम से की गई थी, ठीक है। उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ की बात करांगे तो उसका ये नाम तो भी बता दो। चंडीगढ़ का जो पहला चीफ जो है, एक तरीके से हम बात करें चीफ कमिश्नर था, पहला चीफ कमिश्नर, उसके द्वारा डॉक्टर जाकिर हुसैन के नाम पर यहां पर एक रोज गार्डन की स्थापना करी गई थी। ये आप याद रखना, ठीक है, ये आप याद रखिएगा बिल्कुल जी। किस नाम से? डॉक्टर जाकिर हुसैन के नाम से। डॉक्टर जाकिर हुसैन पहले मुस्लिम राष्ट्रपति और दूसरा पहले ऐसे राष्ट्रपति जिनका उनके कार्यकाल में भी निधन हो गया हो। ऐसा पहली बार हुआ, किसके काल में हुआ ऐसा पहली बार? डॉक्टर जाकिर हुसैन के काल में। और जब भी कोई व्यक्ति, कोई राष्ट्रपति अपना पद छोड़ दे, उसको महाभियोग से हटा दिया जाए या उसकी डेथ हो जाए, मतलब वो अपने टाइम से पहले पांच साल पूरा होने से पहले ऐसा घटना घटित हो जाए, तो कितने दिन के अंदर अंदर, छह महीने के अंदर अंदर अगले राष्ट्रपति का चुनाव होना जरूरी है। और जरूरी है जब तक कौन उपराष्ट्रपति बनता है, जब तक उपराष्ट्रपति कौन बनता है तो वो बनता है वीवी गिरी। कौन बनता है? मतलब हर बार वीवी गिरी नहीं बनता, अरे हर बार वीवी गिरी नहीं बनेगा, उस टाइम पर जो उपराष्ट्रपति होगा ना वो बनेगा, उस टाइम पर जो उपराष्ट्रपति होगा वो बनेगा, ठीक है, याद रखना इसको। थ्योरी क्लासेस, थ्योरी क्लासेस तो भाई ऐप आओगे ना उड़े मिल जाएगा थ्योरी क्लासेस, ठीक है। और वीवी गिरी की बात करेंगे तो उस टाइम पर ये क्या था, उपराष्ट्रपति था, उसका नाम है वराहगिरी वेंकटगिरी। उसका नाम क्या है? वराहगिरी वेंकटगिरी, इसके नाम से उसको आप जानते हैं। और ये उस टाइम पर उपराष्ट्रपति था। ये नहीं सोचा यार भाई साहब जो है राष्ट्रपति, यार मैंने थोड़ी सी जगह दे रखी है और मैं राज्यसभा का सभापति बना रखा हूँ, अब चलो काम करो और तो क्या काम है नहीं तने, तो क्या करो यार, राष्ट्रपति तो तीन सौ साढ़े तीन सौ कमरे मिल रहे हैं और सब, मतलब सब किया मैंने तो राष्ट्रपति देखियो यार कितनी इंपॉर्टेंस दी जाए, महामहिम और फलाना धकड़ा, ठीक है, तो महामहिम बोला जाता है उसको। तो ये बोला वीवी गिरी आग जी इंदिरा गांधी इतना ही मैं राष्ट्रपति चुनाव में खड़ा हो जाऊँ तो क्या रहा है बनवा दोगे मैंने, तो क्या करा उसने, बिल्कुल जी वो उपराष्ट्रपति का पद छोड़ दिया भाई साहब ने, वाइस प्रेसिडेंट का पद खाली हो गया, क्योंकि वो जब राष्ट्रपति के चुनाव में खड़ा होगा तो पद तो खाली होएगा। और जब ऐसा भी हो जाए कि राष्ट्रपति भी ना हो उपराष्ट्रपति भी ना हो, अरुण कुमार भाई राम राम, नमस्ते भाई ओएस पंडित नमस्ते राम राम। एक बार है ना सेशन को लाइक करो सारे, एक बार सौ तक लाइक पहुंचा दो एक बार, यदि न्यू करो करोगे तो ये बात बनेगी। तो क्या है, जब राष्ट्रपति ना हो और उपराष्ट्रपति ना हो तो क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ जस्टिस होता है ना वो सुप्रीम कोर्ट का कार्यवाहक जो है राष्ट्रपति बनता है, मतलब अपने यहाँ राष्ट्रपति बनता है कौन है, वो सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश कार्यवाहक राष्ट्रपति बनेगा। और उस टाइम पर कौन थे, एम एस हिदायतुल्ला। कौन थे, एम एस हिदायतुल्ला। तो ये एकमात्र ऐसे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे हैं जो कभी न कभी हमारे भारत में राष्ट्रपति रहे हो, ठीक है, और वो भी कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में इनको बनने का मौका मिला, ठीक है। और बाद में जब हम बात करें तो फखरुद्दीन अली अहमद, वीवी गिरी, तो वो वीवी गिरी जब खड़ा हुआ नीलम संजीव रेड्डी के विरुद्ध खड़ा हुआ था, तो वीवी गिरी जीत गया। जीत गया तो उसके जस्ट बाद कौन बना है? फखरुद्दीन अली अहमद। और फखरुद्दीन अली अहमद का क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या, जब हमारे यहाँ 1975 में इमरजेंसी लगती है इंदिरा गांधी के समय, उस समय पर और आंतरिक अशांति के नाम पर जब भारत में 1975 में इमरजेंसी लगती है, राष्ट्रीय आपातकाल लगता है, उस समय पर भारत में मुख्य अपने यहाँ पर राष्ट्रपति कौन थे, प्रेसिडेंट कौन थे, तो उसका नाम था फखरुद्दीन अली अहमद। तो उसने साइन किया था बगैर कैबिनेट की मंजूरी के, इंदिरा गांधी ने बगैर कैबिनेट की मंजूरी के खुद डिसीजन लेकर के और बोला कि जी वो साइन तो कौन करा रखे आपने कैबिनेट के, नहीं मैं करा लूंगी, सुबह बता दूंगी, तुम करो। तो भाई साहब ने उसी टाइम इंदिरा गांधी ने रात में ये डिसीजन लिया और ये कहा गया कि एक लाख लोगों को जेल में डालने के लिए बोला गया और ये सभी की दिल्ली और इसके आसपास की जहाँ पर जो न्यूज़पेपर छपते थे उन सभी लाइट को काट दिया गया। लेकिन उस टाइम पर द हिंदू और टाइम्स ऑफ इंडिया ये न्यूज़पेपर ऐसे थे जिनकी लाइट नहीं कटी, जिनका, और इसलिए वहाँ पर पेपर छपा, इमरजेंसी लगी और इमरजेंसी लगी और न्यूज़पेपर पढ़ते उससे पहले पाँच बजे सभी पाँच दस कैबिनेट मंत्रियों को बुलाया गया। उनको बताया गया कि सुबह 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 नहीं बोले क्या बात हुई जी, न्यू इतना क्या बोला, नहीं जी आओ बैठो, बोला जी हमने लगाई है, हमने लगाओगे इमरजेंसी लगाओगे, अरे बताने खातर बुलाए हो, बूझन खातर नहीं बुलाए, बताइए तार तई कोई तो बुझ है, अगर इमरजेंसी लगानी है, अगर लगाई एक ना लगाई है तो कह दियो लगा दिए, और हमने भी यहाँ भरी थी, ठीक है, तो हमने रात ने कर दिया काम, ठीक से, तो इमरजेंसी लाग गई है, चिंता की कोई बात नहीं है। तो ये वो वो काल है, तो वो फखरुद्दीन अली अहमद का काल था, उस समय पर ये इमरजेंसी लगी थी, याद रखियो। ए पी जे अब्दुल कलाम एकमात्र वैज्ञानिक राष्ट्रपति इनको बोला जाता है, आ, मिसाइल मैन जिनको आप कहते हो। चलो आगे चलते हैं। अगला है, भारत में आने वाले प्रथम अमेरिकी राष्ट्रपति, इनकी कोई जरूरत नहीं है। पहले उपराष्ट्रपति कौन थे बताओ जल्दी से, भारत के पहले उपराष्ट्रपति की बात करें तो वो कौन थे बताइए। बहुत बढ़िया, हाँ रात रात में गेम पलट दिया था भाई। चलो आगे चलते हैं। भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? अब्दुल कलाम, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, सरदार पटेल और सर्वपल्ली राधाकृष्णन। तो पहले उपराष्ट्रपति ये भी यही थे। क्या है, पहले पीएम, पहले जब हम बात करेंगे तो प्रेसिडेंट और पहले वाइस प्रेसिडेंट, ये तीन ऐसे पद हैं, इनका कार्यकाल लगातार सबसे लंबे समय तक रहा आज तक। आज तक जितना लंबा कार्यकाल इनका रहा है तो उतना लंबा कार्यकाल और किसी का नहीं रहा। कोई कहे कि सबसे लंबे समय तक पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, सबसे लंबे समय तक पहले प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सबसे लंबे समय तक पहले वाइस प्रेसिडेंट तो बोलेंगे सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ठीक है, कॉमन सी बात है ये, ध्यान रख लेना इस बात को। अगला आता है, मुगल दरबार में आने वाले पहले अंग्रेज कौन थे? मुगल दरबार में आने वाले पहले अंग्रेज Vasco da Gama, sir Thomas Roe, captain Hawkins, या इनमें से कोई नहीं। इनमें से कौन मुगल दरबार में आया पहले? और इतना मैं बता देता हूं ये किसके दरबार में आए थे, ये दरबार में आए थे जहांगीर के दरबार में, क्योंकि आपको पता है, आपको पता है अकबर के समय में तो इनकी स्थापना हुई थी इनकी कंपनी की। 1600 में इनकी कंपनी बनी, लेकिन जब ये आए तो 1605 में आपको पता है अकबर टै बोल गया था। अकबर जो है वो टै बोल गया था। तो टै बोलने के बाद जो है तो 1605 के बाद 1627 तक जहांगीर का समय रहता है। और जहांगीर के समय में क्या होता है, ये उस समय पर आते हैं ये कैप्टन हॉकिंस और सर सर थॉमस रो। ये किसके समय में आते हैं? जहांगीर के समय में, जिसको सलीम के नाम से जाना जाता है। अरे जहांगीर ने किसके साथ शादी करी थी? नूर जहां के साथ, एक मेहरुन्निसा के साथ। मतलब ये किसके साथ शादी करी थी सलीम ने? सलीम ने किसके साथ शादी किया था? मेहरुन्निसा के साथ, या फिर आप नूर जहां के साथ, या फिर आप मुमताज महल के साथ? बताइए, नाम बड़े फेमस है दोनों तीनों, ये दोनों तीनों नाम बड़े फेमस हैं, बताइए। तो इसका इसका आंसर तो आपके द्वारा दे दिया गया कैप्टन हॉकिंस। तो कैप्टन हॉकिंस आए और इसका आंसर आप तो यही दे रहे होंगे, तो नूर जहां। तो किसके साथ है? नूर जहां के साथ। पहला प्रधानमंत्री तो दे रहा तुमने की बुझाओगे। अगला आता है, चीनी यात्री की कोई जरूरत नहीं है। भारत के पहले उप प्रधानमंत्री गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल, ये तो आपने बता दिया था आपने। बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट पर चोटी पर चढ़ने वाले पहले भारतीय कौन है? बिना ऑक्सीजन के माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने वाले पहले भारतीय कौन है? मोहन सिंह कोहली, शेरपा जो है अंगदोर जी, या फिर मोहन सिंह गुंजाईमान, या कन्हैया लाल पोखरियाल। बताइए क्या इसका आंसर आपके द्वारा दिया गया। आपसे कोई पूछे कि पहले विश्व में पहले व्यक्ति कौन थे, तो नाम देंगे आप आ, क्या नाम है? एडमंड हिलेरी और क्या नाम है? तेंजिंग नोर्गे, शेरपा तेंजिंग नोर्गे, ठीक है। और एडमंड हिलेरी का संबंध न्यूजीलैंड से है और शेरपा तेंजिंग नोर्गे नेपाल से। आ, पहले पुरुष भारतीय की बात करें तो किसका नाम आता है? पहले पुरुष भारतीय अवतार सिंह चीमा, है ना। पहले पुरुष भारतीय कौन थे जो माउंट एवरेस्ट चढ़े? अवतार सिंह चीमा। पहली भारतीय महिला बछेंद्री पाल। पहली भारतीय हरियाणा की महिला तो बात करेंगे तो जिसने दो बार चढ़ी तो संतोष यादव। पहली भारतीय महिला जिसने नेपाल और चाइना दोनों तरफ से माउंट एवरेस्ट को फतेह किया तो नाम आएगा अनीता कुंडू। और विश्व में सबसे ऊंच सबसे ज्यादा बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने के मामले में आता है तो कामी रीता शेरपा। किसका नाम आता है? कामी रीता शेरपा। याद होगा ये बार हम कितनी बार चढ़ चुके हैं ये कामी रीता शेरपा? सब सत्ताईस बार। कामी रीता शेरपा कितनी बार चढ़ चुके हैं? तो ये 27 बार जो है माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई कर चुके हैं। वर्ल्ड में सबसे ज्यादा बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने के मामले में इनका नाम लिया जाता है, याद रख लेंगे। तो इसका आंसर आपके द्वारा क्या दिया जाएगा? शेरपा अंगदोर जी। अगला क्वेश्चन है पहले शिक्षा मंत्री, और ये ये भी यही है, लगातार सबसे लंबे समय तक शिक्षा मंत्री के पद पर रहने की बात आती है तो भी हम किसका नाम लेते हैं? तो भी आप किसका नाम लेंगे? तो आप, आप मौलाना अबुल कलाम आजाद, बालकृष्ण शर्मा, श्यामा प्रसाद मुखर्जी और सुकुमार सेन। पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? तो हमारे यहाँ एक शिक्षा मंत्री थे जिनका नाम है मौलाना अबुल कलाम आजाद। वो बड़े लंबे टाइम तक शिक्षा मंत्री रहे, उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन तक रहे थे, आपको पता होगा। तो वो नाम आता है मौलाना अबुल कलाम आजाद। तो उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के उन्नीस सौ सत्तावन तक लगभग ये शिक्षा शिक्षा मंत्री रहे।
एजुकेशन मिनिस्टर रहे। और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का नाम आप देने वाले हो सबसे युवा में भी और लगातार सबसे लंबे समय तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के पद पर रहने का नाम भी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के नाम आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि उन्नीस पंद्रह सौ उन्नीस सौ चालीस से जो है प्रथम विश्व दूसरा विश्व युद्ध खत्म होने तक कोई भी कांग्रेस का अधिवेशन नहीं होता है, इसलिए जो है हम कहते हैं कि सर लगातार ये सबसे लंबे समय तक यही रहे। लेकिन कोई आपसे पूछे कि भारत की आज़ादी के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था, तो बोलेंगे जे बी कृपलानी का नाम लेते हैं। किसका नाम लेते हैं? जे बी कृपलानी। बिल्कुल जी। क्या हुआ? जो भी फ्री है। नेक्स्ट है, इंग्लिश चैनल पार करने वाले पहले भारत प्रथम भारतीय कौन है? इंग्लिश चैनल पार करने वाले प्रथम भारतीय की जब बात करें तो वो कौन है? संदीप सेजवाल, बज्जा प्रकाश, राकेश शर्मा या मिहिर सेन। इंग्लिश चैनल को पार करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? इंग्लिश चैनल को पार करने वाले प्रथम भारतीय। जल्दी जल्दी कमेंट के आंसर दीजिएगा। और एक बार भाई लाइक कर दो, एक बार सारे जितने कम से कम देखने लग रहे उतने तो लाइक करने बने हैं। जितने अभी लाइव देख रहे हो कम से कम उतना लाइक तो कर दीजिएगा। करो जल्दी से। तो इसका आंसर मिहिर सेन देने वाले हो। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है। अगला है कि भाई भारत में केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा देने वाला प्रथम मंत्री, भारत में केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा देने वाला प्रथम मंत्री कौन था? प्रथम मंत्री कौन थे? तो आंसर क्या दिया जाएगा? सुकुमार सेन, जीवी मावलंकर, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, आ, ये आप सब जानते होंगे। लोकसभा के पहले अध्यक्ष गणेश वासुदेव मावलंकर, सुने होंगे नाम, या सुकुमार सेन या फिर श्यामा प्रसाद मुखर्जी। तो बताइएगा, श्यामा प्रसाद मुखर्जी आएगा। ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम से ही तो हमारे कलकत्ता हल्दिया बंदरगाह का नाम क्या रखा गया है? श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह। हमारे देश की सबसे जो है सबसे बड़ी बंदरगाह की बात करेंगे तो भारत की सबसे बड़ी बंदर बंदरगाह जो नदी पर बनी हो, सबसे बड़ी बंदरगाह जो नदी पर बनी हो वो है श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह या कलकत्ता हल्दिया बंदरगाह हुगली नदी पर जो बनी है। ये आपको पता होना चाहिए और पता है भी, ठीक है। तो आंसर भी यही आने वाला है। अगला क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में मिलने वाले प्रथम भारतीय, मतलब अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय कौन थे बताइए? राकेश शर्मा, विक्रम साराभाई, सतीश अनुबंध या इनमें से कोई नहीं। क्या आंसर आपके द्वारा दिया जाएगा?
और ये आंसर बता देंगे आप। आपने कभी तारामंडल देखा है? तारामंडल दिल्ली में है तारामंडल, एक अपना हरियाणा में भी है। हरियाणा वाला तो मैंने देखा नहीं है, लेकिन दिल्ली वाला तारामंडल जरूर देखा है। लेकिन वो देखा था मैंने पांचवी क्लास में। दोबारा एक बार देखने की इच्छा तो होती है बहुत, ठीक है। तो जिसमें वहाँ बता रखा था राकेश शर्मा के बारे में, वहाँ बिल्कुल बता रखा था किसके बारे में कि राकेश शर्मा के बारे में सारी चीज़ें बता रखी थी कि कैसे कैसे गए वो, और मतलब जितना अच्छे से ग्रहों के बारे में वहाँ पर समझा रखा है भाई साहब, गजब, बहुत गजब तरीके से समझा रखा है। तो इसकी बात करेंगे तो इसका आंसर आपके द्वारा क्या दिया जाएगा? राकेश शर्मा आंसर दे रहे होंगे। अगला है, प्रथम चीफ ऑफ एयर स्टाफ कौन है? भारत के पहले चीफ ऑफ एयर स्टाफ की बात करेंगे तो क्या नाम आएगा? Air marshal gold Gerald Gibbs, या फिर हम बात करेंगे एल मार्शल सुब्रतो मुखर्जी, या फिर air chief marshal Ronaldo Evlo Chapman, या फिर थॉमस एमहर्स्ट। बताइएगा इसका आंसर आपके द्वारा बिल्कुल ये दिया जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है, आईसीएस परीक्षा में सफल होने वाले प्रथम भारतीय, आईसीएस परीक्षा में सफल होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी, मिहिर सेन, रविन्द्रनाथ टैगोर, सत्येंद्र नाथ टैगोर। हमने थोड़ी देर पहले इसका जिक्र किया था, बस हमने थोड़ी देर पहले इसका जिक्र किया है। आंसर क्या देने वाले होंगे कि आईएस आईसीएस की परीक्षा में सफल होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो क्या इसका आंसर आपके द्वारा दिया जाएगा? व्योमेश चंद्र मुखर्जी या सत्येंद्र नाथ टैगोर आंसर आपके द्वारा दिया जाएगा। तो क्या देंगे? सत्येंद्र नाथ टैगोर। अगला है, भारत का प्रथम वायुसेना प्रमुख कौन था? भारत के प्रथम वायुसेना प्रमुख, ठीक है, कौन थे बताइए। तो आंसर देंगे मार्शल मुखर्जी, वो रा, या फिर अर्जुन सिंह, या फिर प्रताप चंद्र लाल। तो इसका आंसर आपके द्वारा क्या देंगे? ए ऑप्शन मुखर्जी साहब देने वाले हो। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति, ज्ञानपीठ पुरस्कार, ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। और ये ज्ञानपीठ पुरस्कार भारतीय भाषाओं में जो भारत की आठवीं अनुसूची में जो बाईस भाषाएं दे रखी हैं उनमें और अंग्रेजी में जो है उल्लेखनीय योगदान के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है। भारत का सर्वोच्च सम्मान जो साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है उसको आप क्या बोलने वाले होंगे? ज्ञानपीठ पुरस्कार के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले किसको मिला? शंकर कुरूप को। श्री शंकर कुरूप को सबसे पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। किस किस पुरस्कार से? ज्ञानपीठ पुरस्कार से उसको सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रथम नौसेना अध्यक्ष कौन है? तो नौसेना अध्यक्ष में एडमिरल पीजी का नाम आपके द्वारा लिया जा रहा है। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी कौन है? भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी कौन है? इनके बारे में आपसे कोई पूछेगा तो क्या देंगे? Tim Cook, Khan Abdul Ghaffar Khan, Nelson Mandela और इनमें से कोई नहीं। तो क्या इसका आंसर आपके द्वारा दिया जाएगा? तो भारत रत्न से सम्मानित खान अब्दुल गफ्फार खान का नाम देने वाले हो। ये पाकिस्तान के हैं जिनको सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है। आज तक दो ही व्यक्तियों व्यक्ति ऐसे हुए हैं जिनको विदेशी हैं और विदेशी होते हुए भी उनको क्या मिला?
भारत रत्न मिला। लेकिन हमेशा भारत रत्न किसको मिलता है? भारतीयों को दिया जाता है, लेकिन ये विदेशियों को दिया गया। तो एक तो नेल्सन मंडेला को दिया गया और एक खान अब्दुल गफ्फार खां को। नेल्सन मंडेला दक्षिण अफ्रीका से और खान अब्दुल गफ्फार खां की पाकिस्तान से इनका संबंध माना जाता है। अगला है प्रथम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की बात करेंगे तो किसका नाम लिया जाता है? राजेंद्र सिंह जडेजा। अगला आता है भारत रत्न पुरस्कार देने वाले प्रथम भारतीय, मतलब भारत रत्न देने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? मतलब सबसे पहले भारत रत्न किन को मिला था? तो भाई एक को थोड़ी मिला था, वो तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन को, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी को और चंद्रशेखर वेंकटरमन को, तो इन तीनों को दिया गया था। लेकिन मान लो ये उपराष्ट्रपति हैं तो इनको भी दिया सकता है, वो एग्जाम में डिपेंड करता है कि वो आंसर राधाकृष्णन बताएगा या कोई और, क्योंकि इन तीनों को ये उन्नीस सौ चौवन में दिया गया था। हाँ या ना में बताना मुझे, क्या वर्तमान में भारत रत्न को मरणोपरांत दिया जा सकता है? क्या वर्तमान में भारत रत्न को मरणोपरांत दिया जा सकता है या नहीं दिया जा सकता? आंसर दीजिएगा कमेंट करके, जल्दी जल्दी बताइए। और एक बार है ना भाई सेशन ने कितनी देर होली करते तब नहीं बताओ, क्लास बढ़िया कौन लग रही जो देखने लग रहे हो, जो देख रहे हैं वो क्लास उनको अच्छी नहीं लग रही है, अच्छी नहीं लग रही है तो बता दो, और बढ़िया लग रही तो बता दो। एक बार नहीं बताओ किस किस ने बढ़िया लग रही है, जिस जिसने न्यू लगा ना बढ़िया लग रही है वो एक बार सेशन ने लाइक कर दो, और एक ने मैंने पूछी किस किस ने बढ़िया लग रही है तो एक ने डिसलाइक कर दिया भाई साहब, चलो कोई बात नहीं भाई साहब, मतलब लाइक कम हो गया एक, बहुत बढ़िया। तो जल्दी करो बेटा, हैं मन बार बार क्यों कहना पड़ रहा है, पिरानी क्यों कहना पड़ रहा है, क्या बात हुई? सारे लाइक करो, हाँ हाँ देखना भी छोड़ सको, मर्जी तारी जिसना तुमने ठीक लगे। स्वतंत्र भारत के प्रथम कमांडर इन चीफ, तो प्रथम कमांडर इन चीफ की बात करें तो जनरल करियप्पा की जब बात करेंगे तो आप दे रहे हैं। नेक्स्ट है गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन है? गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले प्रथम भारतीय की बात करें तो कौन नाम आता है? रमी सुरूफ, अजीज अंसारी, ए आर रहमान और इनमें से कोई नहीं, तो वो एक ही जीत सकता है, एक आदमी है ए आर रहमान। अगला है लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष, ये देखो ये तो भाई गलत हो नहीं सकता किसी का, ये तो बता ही देंगे आप, बताइए जल्दी से। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन है? रवि राय, नीलम संजीव ब्रांडी, गणेश वासुदेव मावलंकर और अनंत सयनम अयंगर। क्या देने वाले हो बताइए। ठीक है निशा जी, धन्यवाद आपका। बताइए तो लोकसभा के अध्यक्ष गणेश वासुदेव मावलंकर, तो अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया था। आज वर्तमान में कौन है? आज वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? तो बोलेंगे ओम बिरला। कौन है वर्तमान में? ओम बिरला। स्टालिन पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन है? स्टालिन पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय की बात करें तो किसका नाम आता है? सैफुद्दीन किचलू। भारत के पहले चुनाव आयुक्त इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार है ना, तो अभी वर्तमान में राजीव कुमार का नाम लेते हो, लेकिन ये बताइएगा सबसे पहला कौन है?
लेकिन ये बताइएगा सबसे पहला कौन है, आंसर दीजिए। पंडित सेन वर्मा, एम आ, क्या है, एस सेन वर्मा, टी स्वामीनाथन, सुकुमार सेन और के वी के सुंदरम। पहले चुनाव आयुक्त कौन थे, इसके बारे में आप आंसर देंगे तो क्या देने वाले होंगे? तो पहले चुनाव आयुक्त की जब बात करेंगे तो इसमें किसका नाम लिया जाता है, सुकुमार सेन का नाम लेते हैं, सुकुमार सेन। तो यदि आप चुनाव आयोग के बारे में बात करते हैं तो वो कौन से आर्टिकल में इसका जिक्र आता है, आर्टिकल 324 में इसका जिक्र आता है चुनाव आयोग के बारे में, ठीक है, याद रखना इस बात को। और ये क्वेश्चन मतलब लाखों बार आया है, बहुत बार पूछा गया है, याद रखना इसको। अगला है मैग्सेसे पुरस्कार, रेमन मैग्सेसे, आपने नाम सुना होगा रेमन मैग्सेसे। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जो फिलीपींस की सरकार देती है, मिली फिलीपींस की सरकार मनीला में जो दिया जाता है, फिलीपींस की राजधानी मनीला में दिया जाता है, जिसको जब हम बात करें तो हमारे यहाँ उन्नीस सौ अट्ठावन में एक बंदा था, कौन था वो जिसको पहले भारतीय थे जिनको मिला उन्नीस सौ अट्ठावन में, ऐसा कौन सा भारतीय थे जिनको मिला? बिल्कुल जी, मैं रीजनिंग का क्वेश्चन क्यों बताऊं भाई, हैं मैं क्यों बताऊं रीजनिंग का? रीजनिंग वाला तो बुझियो मन्ना तुम इतने होशियार ला रहे हो के रीजनिंग बड़ा मुश्किल क्वेश्चन हो रीजनिंग के, हैं मैं तो ही मुश्किल हो कई बार तो ऐसा हो जाए है कदे भी लेकर की ना दे है। एक रीजनिंग पढ़ा रखी है मैंने, कम से कम आठ नौ महीने पढ़ा रखी है ऑफलाइन, वो भी ऑनलाइन नहीं ऑफलाइन, ऑनलाइन तो पढ़ाना कोई वो नहीं है, ऑफलाइन पढ़ा रखी है, ठीक है, तो कोई इशू नहीं है, लेकिन हम जीके पढ़ लें ज़्यादा ठीक है। तो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जिसको एशिया का नोबेल कहते हैं, तो विनोबा भावे इनको सबसे पहले भारतीय थे जिनको रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। भूदान आंदोलन से जिनका संबंध माना जाता है क्या, और इनको सबसे पहले मिले रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला। अभी हाल ही में एक रमन्ना रमन्ना को मिला है, रवि रमन्ना या ऐसा कुछ नाम है, उनको अभी हाल ही में मिला, चारों मिला है, चारों में से एक वो है। नेक्स्ट आता है अगला है, भारत का प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन था? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, पहला पहले मुख्य न्यायाधीश chief justice of India, answer दीजिएगा क्या देने वाले हो? बिल्कुल जी, हाँ ठीक है बेटा निशा, ओके चलो। तो Hiralal J Kania, S R Das, M P Shastri और और मेहरचंद महाजन, आंसर दीजिएगा क्या देने वाले हो। तो प्रथम मुख्य न्यायाधीश की बात करें तो हीरालाल जे कानिया का नाम लेंगे, ठीक है, सी आर दास और महाजन का नाम तो क्यों लेने वाले हो? आ, जो है पहले मुख्य न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट के पहले मुख्य न्यायाधीश की बात करेंगे तो इसका नाम आप क्या देने वाले हो बताइए। तो इसका नाम है हीरालाल जे कानिया देने वाले। वर्तमान में कौन है हमारे चीफ जस्टिस? तो बोलेंगे डी वाई चंद्रचूड़। कौन है? डी वाई चंद्रचूड़ वर्तमान में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। अगला आता है भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता वैज्ञानिक कौन है? मतलब ऐसे वैज्ञानिक जिनको नोबेल मिला हो। ये नहीं पूछा कि पहले व्यक्ति कौन है नोबेल पुरस्कार विजेता, ना वैज्ञानिक पूछा है। ध्यान से क्वेश्चन कई बार ध्यान से पढ़ना होता है, नहीं तो यहाँ पर रविंद्रनाथ टैगोर दिया होता तो रविंद्रनाथ टैगोर आंसर देते आप, ठीक है। और क्योंकि पहले भारतीय जिनको नोबेल मिला तो रविंद्रनाथ टैगोर, इस तरीके से यूं लगा देते हो आप। लेकिन जब उसकी बात करें तो इसका आंसर आप वेंकट रमन देने वाले हो। पहले फिजिक्स के क्षेत्र में मिला था, रमन इफेक्ट के लिए जो है सीवी रमन को फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल दिया गया, तो ये पहले भारतीय हैं जिनको वैज्ञानिक, भारतीय वैज्ञानिक जिनको नोबेल मिला, ठीक है। वेंकट रमन की बात करें तो रामाकृष्ण को रसायन में, हरगोविंद खुराना को मेडिसिन में और सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को भौतिकी में। लेकिन आंसर इसका आएगा ए, जो बिल्कुल ठीक है। लेकिन रविंद्रनाथ टैगोर पहले भारतीय जिनको साहित्य में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, साहित्य में नोबेल पुरस्कार। रेटलेट अभी हाल ही में बताओ लेटेस्ट कौन से भारतीय हैं जिनको नोबेल मिला है? कैलाश सत्यार्थी हैं या फिर अभिजीत बनर्जी हैं या कोई और आंसर आप देने वाले, या फिर अमर्त्य सेन हैं, ठीक है, या वी एस नायपाल हैं। ऐसे कौन से व्यक्ति हैं जिनको लेटेस्ट अभी हाल ही में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है। ये तो बता देंगे आपको, इसलिए आगे चलते हैं। अगला है, स्वतंत्र भारत में जन्मे भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश। स्वतंत्र भारत में जन्म हुआ है, जैसे कहते हैं ना कि हम कहते हैं कि स्वतंत्र भारत में जन्मा पहला भारत का आ, अपने यहाँ हरियाणा का मुख्यमंत्री कौन है, तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा। हरियाणा के पहले गणतंत्र भारत में जन्मे तो वो हैं अपने मनोहर लाल खट्टर। तो सेम उसी तरीके से पूछा है कि स्वतंत्र भारत में जन्मा भारत का पहला मुख्य न्यायाधीश जिसका जन्म आज़ादी के बाद हुआ है, तो उसकी जब हम बात करें तो आंसर आप क्या देने वाले हो? न्यायमूर्ति सरोज होमी कपाड़िया। ये याद रखना आप कपाड़िया साहब को, लेटेस्ट ही रहते, ज़्यादा पुराने नहीं है। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय, अब आता है इसका नाम रविंद्रनाथ टैगोर का। अब पूछा है कि नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय, अब पहले पूछ रखा था नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले वैज्ञानिक जो है भारतीय, तो आप इस तरीके से आंसर दे सकते हो। अगला है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन थे? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में वर्तमान में कोई न्यायाधीश है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है हेग में। कहाँ पर पड़ता है? नीदरलैंड हेग, नीदरलैंड हेग में पड़ता है ये, तो ये यूनो के अंडर में ही आता है। तो वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान में दलबीर सिंह भंडारी है। एट प्रेजेंट वर्तमान की जब बात करेंगे तो दलबीर सिंह भंडारी हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में पंद्रह न्यायाधीश होते हैं। एक न्यायाधीश का जो समय होता है, वो कार्यकाल जो होता है वो कितने वर्ष का होता है? नौ वर्ष। कितना होता है? एक कोई भी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जो न्यायाधीश होता है उसका कार्यकाल होता है नौ वर्ष, और टोटल कितने न्यायाधीश होते हैं तो उसका आंसर आप क्या देंगे? तो उसके न्यायाधीशों की संख्या की बात करें तो वो होती है पंद्रह। नीदरलैंड की राजधानी हेग में। तो ये पूछा इन्हें पहले कौन थे, तो बोलेंगे डॉक्टर नागेंद्र सिंह। कौन थे? डॉक्टर नागेंद्र सिंह। वर्तमान में सदस्य हैं कौन? दलवीर सिंह भंडारी, ठीक है, भारतीय। अगला है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सम्मेलन में भारत की संधा का प्रस्ताव पेश करने वाले प्रथम व्यक्ति। भारत की ऐसा कौन सा सम्मेलन था मतलब पहले व्यक्ति कौन थे जिसने कांग्रेस के किसी अधिवेशन में पूर्ण स्वतंत्रता की मांग करी थी? किसने करी थी? उमेश चंद्र बनर्जी ने, अहमद मोहानी ने, महात्मा गांधी ने, या फिर हम बात करेंगे तो रफ़ी अहमद किदवई ने। किसने ये घोषणा करी थी? आंसर दीजिएगा जल्दी से, ठीक है, जल्दी जल्दी बताइए। तो इसका आंसर आपके द्वारा क्या दिया जाएगा? तो आंसर देंगे हसरत मोहानी ने ये घोषणा करी थी। अगला है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के प्रथम न्यायाधीश कौन थे? तो अभी तो बोला था हमने थोड़ी देर पहले, ठीक है, रामा राव। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष, पहले मुस्लिम अध्यक्ष तो हमने वही थे जो आप बदरुद्दीन तैयब साहब को बोलने वाले हो। कौन थे? बदरुद्दीन तैयब साहब को बोलने वाले हो। और ये क्लास कितने बजे होती है? ये क्लास सुबह सुबह, जैसे इस क्लास में मेहनत से आप पढ़ रहे थे ना बड़ी सिंसियर तरीके से, सेम उसी तरीके से यहाँ इस क्लास को सुबह सुबह करने वाली क्लास को कभी मिस करना नहीं करना है, भूलना नहीं है, ठीक है। और ये नौ बजे हरियाणा जीके पढ़ूंगा मैं आपको। और एक और मैं आपको बता देता हूँ, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन क्या दे देता हूँ, ये आप बेसिस ले सकते हो ग्रुप डी का या delhi police constable की जब हम बात करेंगे तो। लेकिन मैं एक आपको छोटी सी सलाह दे रहा हूँ। क्या सलाह दे रहा हूँ, यदि आप राजी हैं तो, कि यदि आप आने वाले समय में तैयारी कर रहे हैं delhi police constable की, हरियाणा ग्रुप डी की, या फिर आप हरियाणा पुलिस की, कोई भी आप जहाँ पर जीके आती है, हिंदी आती है, मैथ आता है, तो उसके लिए क्लास होने वाली है। कितने बजे ये क्लास होगी? तेईस तारीख को सुबह सुबह नौ बजे शुरू होगी और ये रात नौ बजे तक होने वाली है। कितने बजे तक है? रात नौ बजे तक ये सेशन रहने वाला है। याद रहेगा आपको। ये क्लास जो है कितने बजे से शुरू होगी? सुबह नौ बजे से शुरू होगी, तेईस शनिवार को सुबह नौ बजे से बारह घंटे लगातार। तो आप सभी आएंगे मेरी इस क्लास में? आएंगे, बिल्कुल आएंगे ना, मजा आएगा बिल्कुल। इसमें करंट अफेयर भी मैं और स्टैटिक जीके ऐसी दबा करके गजब तरीके से पढ़ने वाले हैं पिछले एक साल का। तो इस सेशन में मेरे साथ जरूर जुड़ना, जरूर जुड़ेंगे, आशा करता हूं कि जरूर आप मेरे साथ जुड़ेंगे, मजा आएगा सबको। और यदि आप चाहते हो कि भाई delhi police में आपको भर्ती होना है तो आप ये हमारा इंद्रप्रस्थ बैच ले सकते हो, और ग्रुप डी की तारीखें आ गई हैं तो अर्जुन बैच ले सकते हो। कैसे ले सकते हो वो भी मैं बता देता हूँ, चलो ठीक है। उसको लेना कैसे है, adda247 ऐप डाउनलोड कर लेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है और आप जहाँ मैसेज कर रहे हो वहाँ भी लिंक है, ठीक है। ऑल कोर्सेज में गए, रजिस्ट्रेशन करने के बाद स्टेट एग्जाम में गए, स्टेट एग्जाम में हरियाणा, हरियाणा में जब आप मान लो आपको delhi police constable की तैयारी करनी है तो आप क्या लेना, आपको इंद्रप्रस्थ बैच लेना है। कैसे लेंगे? बाय नाउ करेंगे, बाय नाउ करके आप कूपन कोड लगाएंगे, कौन सा ले लगाएंगे, Y seven three seven coupon code लगाया, ठीक है। कितने का हो गया? नौ सौ उन्नीस रुपये का, ठीक है, नौ सौ उन्नीस रुपये का हो गया। अब आपको ये नौ सौ उन्नीस का नहीं मिलेगा, ये कितने में मिलेगा? आठ सौ अस्सी रुपये में ऐप से खरीदेंगे तो, है ना। कौन सी ऐप से लेना है? adda247 ऐप से लेना है, ठीक है। कौन सा कोड लगाना? वाई सेवन थ्री सेवन, ये कूपन कोड भूल मत जाना, ठीक है। यदि आप delhi police की तैयारी कर रहे हैं कांस्टेबल की, और यदि आप तैयारी कर रहे हैं मान लो जी ना जी मैं तो delhi police की नहीं कर रहा, मैं तो कर रहा हूँ ग्रुप डी की, हरियाणा में ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो इसकी बात करेंगे तो इसका तरीका क्या है, आप वही स्टेट एग्जाम में जाना है ग्रुप सी डी में, और डी की जब बात करेंगे तो एक और खास बात, जबरदस्त ये बात होने वाली है, यदि आप उसकी तैयारी कर रहे हो तो अभी हाल ही में जो है एक प्रहार बैच आ गया है। किसके लिए? यदि बिल्कुल क्रैश कोर्स के रूप में आप इसको ले सकते हो। और ये क्रैश कोर्स अभी आ गया है किसके लिए, ग्रुप डी के लिए। और इस क्रैश कोर्स को आप जब बाई बाई करते हैं, और इसकी शुरुआत परसों से ही हो रही है, याद रखना तेईस तारीख से इसकी शुरुआत हो रही है। कूपन कोड लगाएंगे वाई सेवन थ्री सेवन, अप्लाई किया, अप्लाई करते ही हो गया चार सौ उनसठ रुपये का। कितने का हो गया? चार सौ उनसठ रुपये का। तो इस बैच को कितने रुपए में ले सकते हो? चार सौ उनसठ नहीं, चार सौ उनतालीस रुपये में इस बैच को आप ले सकते हो। कोड लगाइए वाई सेवन थ्री सेवन, इस कूपन कोड को लगाएंगे ना तो कोई रोक नहीं सकता आपको इस क्रैश कोर्स को लेने में। किसका है ये? H S S C group D, ठीक है, जो अभी आने वाली इक्कीस तारीख को जिसका पेपर है, इसकी ऐसी क्रैश कोर्स में फटाफट जबरदस्त तरीके से आपको पढ़ाया जाएगा, बिल्कुल क्रीम लेवल पर। तो आप इसको केवल फोर थर्टी नाइन, ठीक है, याद रखना कितने रुपए में आप केवल इसको कितने रुपए में ले सकते हो, आप इसको ले सकते हो चार सौ उनतालीस रुपए में, ठीक है। मौका आपके पास अभी, और यदि आपको नंबर लेना है अस्सी प्लस, तो आप डेफिनेटली इस आपको क्रैश कोर्स के साथ जुड़िए। इसमें एमसीक्यूज और या थ्योरी दोनों को लेकर के, और सभी टीचर गजब तरीके से पढ़ाने वाले हैं। और इसकी क्लास की शुरुआत भी मैं आपको बता देता हूँ, इन क्लासेस की शुरुआत आने वाली तेईस तारीख से हो जाएगी। तेईस से जो है सितंबर से इनकी क्लास हो जाएंगी अभी, बल्कि मतलब परसों से इसकी क्लास स्टार्ट हो जाएंगी। इसलिए जाकर के इस चार सौ उनतालीस में ग्रुप डी का इस क्रैश कोर्स को ले सकते हो। पहले आओ पहले पाओ, नहीं नहीं तो ये बैच है चार सौ उनतालीस की बजाय कितना का हो जाएगा, ये पाँच सौ उनसठ का हो जाएगा। यदि आप चाहते हैं कि अभी आप केवल चार सौ उनतालीस में लें तो अभी जाकर के परचेज कर लीजिएगा, अभी एनरोल कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए राम राम। बहुत बढ़िया सेशन रहा, अच्छा लगा होगा आशा करता हूं। तो आज के लिए केवल इतना ही, मिलता है अगले सेशन में, तब तक के लिए राम राम, धन्यवाद, thank you, have nice day, जय हिंद, जय भारत, जय Haryana.
आया यो दिया ना सुबह ना था।
delhi police की सात हजार पाँच सौ सैंतालीस पोस्ट का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है, और यदि आपका सपना है इस वर्दी को पहनने का, तो वो सपना हम पूरा करेंगे, मतलब Haryana Adda247। तो इसके लिए हम लेके आए हैं इंद्रप्रस्थ बैच, वो भी मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपए में, जिसमें आपको मिलेगा live classes, free study material और मॉक टेस्ट।
और हार। बढ़िया।
तो किसका इंतजार कर रहे हो, अभी डाउनलोड करें adda247 ऐप। धन्यवाद।